दोस्तों अकसर हमारे फोन में बहुत से ऐसी फोटो पड़ी होती हैं जिन में बहुत से अच्छी बाते लिखी होती हैं या कुछ कोट्स लिखे रहते हैं या कोई शायरी लिखे रहती हैं और हम चाहते हैं कि हम उसको जो है किसी के साथ शेयर करें पर हम उस फोटो को शेयर न पास एक तरीका है कि मैं इसको पूरा जो है वो किसी कागस पर लिखूं या इसको याद करूं और उसके बाद जो है किसी को मैसेज में सेंड करूं लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा तरीका जिसकी मदद से आप जो है सिंपली इस फोटो क टेक्स्ट में convert कर सकते हैं और वो भी एक single click में तो वो कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ इसके लिए आपको एक app को download करना होगा जिसका link आपको description में मिल जाएगा app को download करने के बाद आप जैसे इस app को खोलेंगे तो आपके पास कुछ ऐसा interface आएगा जहां पर आपके पास बहुत सारे options आपको दिखेंगे इन option में आपको जो second number का ये option है आपको इस पर click करना है और ये आपको ले जाएगा आपकी gallery में जहां पर वो सारी photos जो हैं वो पड़ी हुई है इस photo में आपको उस photo को चुल लेना है जिस पर लिखे हुए quote को आपको text message में convert करना है तो जैसे for example कि मैं यहाँ पर इसको जो है वो चुल लेता हूँ यहाँ पर select करने के बाद आप देख सकते कि single click के बाद आपको जो पूरा message वो आपको यहाँ पर लिखे हम मिल जाएगा आप चाहे तो यहाँ पर इसको directly select कर सकते हैं उसके बाद copy कर सकते हैं चाहे तो आप इसको यहाँ से share के option पर click करकर भी जो है वो message में या whatsapp पर इसको जो है वो share कर सकते हैं या आप चाहे तो यहाँ पर इसको जो है इसको copy भी कर सकते है copy to clipboard के option पर click करके तो दोस्ते इस तरीके से आप किसी भी photo को जो है वो text message में जो है वो convert कर सकते हैं इस app का link आपको description में मिल जाएगा आप वहां से जाकर इसको जो है वो download कर सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अपने आने वाले अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत